आप सभी को बताते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जन्माष्टमी के पावन पर्व पर हमारा ये प्रयास है कि हम एक भजन आप सभी तक पहुंचा सकें और उसी के कार्य पर सारे भैया हमारे और सारी टीम बहुत ज़ोर शोर से लगी हुई है मेहनत करने पर।
और यहाँ पूरे क्रू के साथ में शूटिंग हो रही है। और यहाँ पे देखिए ये राधे राधे, जय श्री राधे। फिर से हाजिर हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ में। मैं हूँ श्री राम शर्मा, आप देख रहे हैं gauri gopal news. आज मैं यहाँ स्टूडियो में हूँ और स्टूडियो में कुछ आज बहुत ही सुंदर दृश्य आपको दिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है कि जन्माष्टमी का पावन पर्व आ रहा है। सात तारीख को जन्माष्टमी पूरे विश्व भर में मनाई जाएगी और ऐसे में जन्माष्टमी की तैयारियां लगभग पूरे शहर वृंदावन में हो रही हैं। वृंदावन खास इसलिए है क्योंकि यहाँ पे बिहारी जी का मंदिर है और बिहारी जी की जितनी भी क्रीड़ाएं बाल बचपन में जो हुई हैं वो यहाँ वृंदावन में हुई हैं। तो वृंदावन जो है ठाकुर जी का घर है और ऐसे में पूरे वृंदावन को सजाया जाएगा। तैयारियां जोर शोर पर हो रही हैं पूरे तरीके से। जितने भी पर्यटक यहाँ आएंगे, जितने भी भक्तियों यहाँ आएंगे वृंदावन, पूरी तैयारियां लगभग यहाँ पूरी हो चुकी हैं। और यहाँ ज़्यादातर आप देखेंगे तो जगह जगह पर यहाँ पे जो है ठाकुर जी की लीलाओं से संबंधित यहाँ भजन संध्या के कार्यक्रम, रासलीला इत्यादि के जो बड़े सुंदर कार्यक्रम यहाँ जन्माष्टमी के पावन पर देखने को मिलेंगे। तो ये तो थी पूरे समूचे वृंदावन की बात। पूरे वृंदावन में तैयारियां जोर शोर पर हैं क्योंकि नंद घर आनंद भयो जय कन्हैया लाल की वृंदावन में गूंज के साथ में और ठाकुर जी का जन्मोत्सव यानी कि जन्माष्टमी के पावन उपलक्ष्य में हम और आप सभी लोग मनाएंगे। ऐसे में एक खुशखबरी है कि उस दिन आ रहा है एक और भजन। तो तैयारियां यहाँ पूरी चल रही हैं। किसका भजन है, कैसा भजन है, वो थोड़ा सस्पेंसफुल है, तो अभी मैं थोड़ा सा क्लियर आपको करना चाहूँगा। तो जो हमारी प्यारी गुरु माँ हैं, अभी आपने उनकी आवाज़ में एक भजन सुना था, एक बार फिर से आप उनकी मधुर आवाज़ में जन्माष्टमी पर ये भजन सुनेंगे। तो भजन की तैयारियां यहाँ हो रही हैं, मेरे पीछे आप देख सकते हैं। मैं चाहूँगा कैमरामैन से एक बार दिखाएं। यहाँ मैं स्टूडियो में हूँ और यहाँ क्रोमा पर यहाँ पे जो तैयारियाँ हो रही हैं, भजन जो शूट हो रहा है, वैसे लगभग भजन तैयार है पचानवे प्रतिशत, पाँच प्रतिशत जो काम अभी शूटिंग का रह गया है वो भी अभी यहाँ जारी है। और मैं चाहूँगा थोड़ा आगे बढ़ के दिखाएं थोड़ा सा बिहाइंड द सीन, ताकि हमारे जो भी gauri gopal news के दर्शक हैं, जो हमारे भाई बहन हैं, जो हमारा परिवार है, उनको ये खबर मिल सके और वो उन्हें इंतज़ार रहे इस भजन का। तो मैं यहाँ आ गया हूँ जहाँ पे शूटिंग चल रही है गुरु माँ के भजन की। आप देख सकते हैं पूरा सेटअप यहाँ लगा है और यहाँ पूरे क्रू के साथ में शूटिंग हो रही है।
बहुत सुंदर तरीके से यहाँ शूटिंग चल रही है, पूरा टीम वर्क यहाँ काम कर रही है और गुरु माँ को आप देख सकते हैं शूटिंग के दौरान बिहाइंड द सीन ये शूटिंग चल रही है, ये भजन चल रहा है। और ऐसे में यहाँ पे तैयारियाँ इसलिए हो रही हैं ताकि जन्माष्टमी पे ये भजन आ सके और आप लोगों को इस भजन को सुन करके वो आनंद प्राप्त हो सके। और मैं ये कह रहा हूँ, इस बार ऐसा भजन आ रहा है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि मैंने ये भजन कुछ ही लाइन सुनी है और उन्हीं लाइन को सुनकर जो है मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मुझे एक आंसू भर आए मेरी आंखों में। मैं क्या बताऊं, इतना अच्छा महसूस मुझे हुआ। तो ये है वो भजन, भजन की लाइन है तो मैं अभी नहीं सुनवाऊंगा, थोड़ा सस्पेंस में रखूंगा ताकि आप लोगों को इंतज़ार रहे थोड़ा सा और मन में ये रहे कि क्या आने वाला है इस बार विशेष। तो ये जो भजन की अभी जो, अ, ट्यूनिंग है, जो भजन का आप बैकग्राउंड म्यूजिक देख सकते हैं वो है, टीम काम कर रही है और गुरु माँ यहाँ एक्सप्रेशन के साथ में बहुत अच्छा काम कर रही हैं ताकि आप लोगों तक एक अच्छा भजन एक बार फिर से दे सकें। तो आपने सुना भजन का जो बैकग्राउंड म्यूजिक था वो मैंने आपको सुनाया। अभी भजन की लाइन है तो आपको नहीं सुना सकता क्योंकि थोड़ा सा सस्पेंस होना ज़रूरी है। जब सस्पेंस रहेगा तभी आप लोगों को इंतज़ार रहेगा कि आखिर आने क्या वाला है। तो थोड़ी सी जो इस भजन के बारे में विशेषता है, क्या आने वाला है, कब आने वाला है, कब रिलीज़ ये भजन होगा, इसके बारे में तो गुरु माँ ही बताएंगी। तो मैं यहाँ गुरु माँ के साथ में खड़ा हूँ। तो सबसे पहले तो हमारे सभी जितने भी न्यूज़ के दर्शक हैं उनकी ओर से गुरु माँ को राधे राधे, जय श्री राधे। आइए जानते हैं भजन की डिटेलिंग के बारे में।
जी राधे राधे, जय श्री कृष्णा। सबसे पहले तो हमारे सारे परिवार के लोगों को जय श्रीमन नारायण, राधे राधे। आप सभी को बताते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जन्माष्टमी के पावन पर्व पर हमारा ये प्रयास है कि हम एक भजन आप सभी तक पहुंचा सकें और उसी के कार्य पर सारे भैया हमारे और सारी टीम बहुत ज़ोर शोर से लगी हुई है मेहनत करने पर। हमारा पूर्ण प्रयास है कि ये जन्माष्टमी में आपको ये भजन प्राप्त हो सके, आगे ठाकुर जी की इच्छा। बस आप सभी से यही निवेदन है कि इस भजन को सुनिएगा और अपना भरपूर प्रेम दीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
तो देखा गुरु माँ ने बताया कि जन्माष्टमी पर यह भजन आने वाला है और एक चीज़ और बोली है, इस भजन को आपका प्यार ज़रूर चाहिए। तो मैं आशा करता हूं कि आपका प्यार इस भजन को ज़रूर मिलेगा। जहां आप, अ, ठाकुर जी के जन्मोत्सव में यानी कि जन्माष्टमी पे खो रहे होंगे, वहीं ये भजन भी आप सुन रहे होंगे और ये भजन सुन करके मुझे पूरा विश्वास है कि आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, क्योंकि भजन ही कुछ ऐसा है। मैंने जितना सुना उतना मैंने महसूस किया, जब आप सुनेंगे तो आपको भी लगेगा कि वास्तव में गुरु माँ की आवाज़ में कितना मधुर भजन इस जन्माष्टमी पर हमको और आपको सुनने को मिला है। तो बने रहिए प्रतीक्षा के साथ में, मैं मिलूंगा फिर से एक बार नई वीडियो के साथ में। स्वागत है आपका gauri gopal news में। मैं हूं श्रीराम शर्मा, कैमरामैन सचिन के साथ। धन्यवाद।